इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी DO1-160 tablet का इस्तेमाल high blood pressure और hot failure के इलाज के लिए किया जाता है रक्चाप को कम करने से भविश्य में होने वाले दिल के दोरे और stroke को रोकने में मदद मिलती है यह दवा मधुमे के रोगियों में गुर्दे की क्रिया को बनाए रखने में भी प्रभावी है DO1-160 tablet अकेले या अन्य दवाओं के साथ सयोजन में निर्धारित किया जा सकता है इसे दिन में या रात में भोजन के साथ या बिना लिया जा सकता है हाला कि अधिक से अधिक लाप प्राप्ट करने के लिए इसे प्रतीक दिन लगभग एक ही समय पर लेने का प्रयास करें यदि आप अच्छा महसूस कर रहे हैं या आपका रक्चाप नियंत्रित है तो भी इसे नियमित रूप से लेते रहना महत्वपूर्ण है उच्छ रक्चाप वाले अधिकांच लोग बीमार महसूस नहीं करते हैं लेकिन यदि आप इस दवा को लेना बंद कर देते हैं तो आपकी स्थिती और खराब हो सकती है यह व्यापक रूप से उप्योग की जाने वाली दवा है और लंबे समय तक उप्योग के लिए सुरक्षित मानी जाती है अपनी जीवन शैली में कुछ बदलाव करने से भी आपके रक्चाप को कम करने में मदद मिलेगी इनमें नियमित व्यायाम, वजन कम करना, धूमडपान बंद करना, शराब का सेवन कम करना और अपने चिकित्सक द्वारा सलाह के अनुसार अपने आहार में नमक की मात्रा कम करना शामिल हो सकता है यह दवा अधिकांश रोगियों द्वारा अच्छी तरह सहन की जाती है और इसके कुछ दुशप्रभाव होते हैं चक्कराना, विशेश रूप से पहली खुराक के बाद कुछ लोगों में होने के लिए जाना जाता है यह सिरदर्द से जुड़ा हो सकता है अपने चिकित्सक को बताएं कि क्या यह दुशप्रभाव आपको परेशान करते हैं या दूर नहीं जाते हैं इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको किड़नी या लीव की कोई समस्या है गर्भवती या स्तनपान कराने वाली माताओं को भी इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए जब आप यह दवा ले रहे हों तो आपका डॉक्टर नियमित अंतराल पर आपके गुर्दे की कार्य प्रनाली, रक्चाप और आपके रक्त में पोटेशियम के स्तर की जांच कर सकता है वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद